हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे suji poha का ऐसा चटपटा नाश्ता जिसे आपने अगर एक बार बना लिया तो आप इसे रोज़ बनाएँगे। इसे बनाने के लिए मैं ले रही हूँ एक कप पोहा। इसे हम अच्छे से पानी में धो लेंगे। ये देखिए, मैंने पोहा अच्छे से धो लिया है। अब इसको हम हल्का सा मैश कर लेंगे। इसमें अब मैं डाल रही हूँ आधा कप सूजी, एक कप दही ऐड कर रही हूँ। अब इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। फिर इस मिक्सचर को हम 10 मिनट के लिए सेट होने के लिए रख देंगे। 10 मिनट हो गए हैं, अब हम मिक्सचर को चेक कर लेते हैं। इसमें अब मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच नमक। इन सभी को अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। इस तरह से हम मिक्सचर को थोड़ा सा मसल लेंगे। ये देखिए, इस तरह का सॉफ्ट डो हमने तैयार करना है। अब हम थोड़ा सा मिक्सचर लेकर छोटे छोटे बॉल्स तैयार करेंगे। इन बॉल्स को हम ऊपर से थोड़ा सा प्रेस कर देंगे। ये देखिए, इस तरह से हमने suji poha bites तैयार करनी है। इन्हें बनाते टाइम आप थोड़ा सा ऑयल हाथों पर भी लगा सकते हैं, जिससे ये जो मिक्सचर है वो हाथों पर नहीं चिपकेगा। ये देखिए, इस तरह से मैंने सभी बाइट्स को बना लिया है। अब हम इन्हें स्टीम करेंगे। इन्हें स्टीम करने के लिए मैंने एक छलनी को ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लिया है। इसमें अब हम suji poha bites को रख देंगे। ये बाइट्स बहुत ही टेस्टी बनती हैं। आप चाहें तो इन्हें बच्चों के टिफ़िन में भी डाल सकते हैं। मैंने पानी को अच्छे से गर्म कर लिया है। अब हम इसमें suji poha bites को स्टीम होने के लिए रख देंगे। हम इन्हें मीडियम आंच पर 10 मिनट के लिए स्टीम होने के लिए रखेंगे। 10 मिनट हो गए हैं, अब हम इन्हें चेक कर लेते हैं। ये अच्छे से बन गए हैं, अब हम इनको निकाल लेते हैं। फिर मैं एक कढ़ाई में दो से तीन चम्मच ऑयल ले रही हूँ। इसमें हल्की सी हींग डालेंगे, आधा चम्मच जीरा डाल रही हूँ, आधा चम्मच राई लेंगे, थोड़े से कड़ी लीव्स डाल रही हूँ, दो हरी मिर्चें लेंगे जिन्हें मैंने लंबा काट लिया है। इन सभी को अच्छे से भूनने के बाद मैं इसमें तैयार की हुई हमारी बॉल्स डाल रही हूँ। फिर इसमें मैं हल्का सा नमक डाल रही हूँ। नमक हमने पहले भी ऐड किया था। आधा छोटी चम्मच लाल मिर्च डालेंगे और एक चम्मच हम इसमें सांभर मसाला ऐड करेंगे। इन सभी को अब हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। suji poha bites बनकर तैयार हो गई हैं। इन्हें अब हम सर्व कर सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी हैं।